Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community में। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज हम डील करने वाले हैं जुलाई के तीसरे हफ्ते में होने वाली वे सभी समसामयिकी जो हमारे राजकीय स्तर पर हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी, यानी कि स्टेट लेवल से संबंधित जो भी हमारे पास में क्या है current affairs हैं जुलाई के तीसरे हफ्ते में, आज हम उनको डील करेंगे। कल हम इन पे बेस करके क्या सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, एमसीक्यूज। आइए शुरू करते हैं। यही फॉर्मेट आप लोगों को आप लोगों के एप्लीकेशन में देखने को मिलेगा। यही this week के नाम से एक सेक्शन आप लोगों के एप्लीकेशन में आप लोगों को देखने मिल जाएगा, जिसमें आपके current affairs को वीकली हम क्या कर देंगे, अपडेट करते चलेंगे। तो सबसे पहले है हेडलाइंस ऑफ the week, मतलब इस हफ्ते हमारे लिए कौन सी चीजें महत्वपूर्ण रही हैं, इंपॉर्टेंट इवेंट्स, इंपॉर्टेंट हमारे लिए इवेंट्स कौन-कौन से रहे हैं छत्तीसगढ़ में। सबसे पहले है हमारे छत्तीसगढ़ सरकार की कैबिनेट बैठक हुई है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। हम उन फैसलों को देखेंगे और समझेंगे हमारे एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है। दूसरा है छत्तीसगढ़ में दो नए मेडिकल कॉलेजेस की स्थापना के लिए इंडियन मेडिकल कमीशन ने क्या दे दिया है, अपने, अ, अपना परमिशन दे दिया है। फिर तीसरा हमारा बस्तर का गोंचा उत्सव के बारे में हम देखेंगे, गोंचा फेस्टिवल ऑफ बस्तर। फिर हम देखेंगे छत्तीसगढ़ की पहली इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक वाहन लैब, यानी Chhattisgarh first electronic vehicle lab, EV, EV lab, Chhattisgarh का पहला ईवी लैब के बारे में हम देखेंगे। इसके बाद में हम अपने चलेंगे अगले कहां पर, अगला हम चलेंगे हमारे चर्चित व्यक्तियों के हाँ, स्थान पर। और हमारे लिए जो एक चर्चित व्यक्ति इस हफ्ते हमारे छत्तीसगढ़ में बने हुए हैं वो हैं आपके केदार कश्यप, जो आपका वन एवं जलवायु मंत्रालय के मंत्री हैं। इसके बाद में हम देखेंगे कुछ चर्चित स्थल जैसे कि तांदुला डैम, चंपारण्य, ये वो आपके स्थल हैं जो जुलाई के तीसरे हफ्ते में महत्वपूर्ण रहे हैं। इसके बाद में हम देखेंगे क्या कोई महत्वपूर्ण दिवस है, रिपोर्ट्स हैं, पुरस्कार हैं या सम्मान है। तो इसमें हमारे पास में एक केवल है विश्व जनसंख्या दिवस दो हज़ार ग्यारह जुलाई को जो मनाया जाता है। और फाइनली हम देखेंगे खेल में हमारे छत्तीसगढ़ का कोई प्रदर्शन रहा है क्या, तो ये हमारा एक हमारा राष्ट्रीय लेवल का राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप आयोजित कराया गया था, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ के चार पावर लिफ्टर्स ने बहुत ही जबरदस्त क्या किया है, अपना प्रदर्शन दिखाया है। उसके बारे में हम देखेंगे। फिर हम देखेंगे कुछ विविध तथ्य जैसे रैली फॉर ट्रीज नामक एक क्या किया गया था, ऑर्गेनाइज कराया गया था पौधारोपण के लिए, उसके बारे में हम देखेंगे। फिर छत्तीसगढ़ का पहला स्मार्ट स्टेशन के बारे में हम देखेंगे। तो इतना कुछ हम आज हमारे वीडियो में देखने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं।
सबसे पहला है हमारा महत्वपूर्ण, इस हफ्ते में क्या महत्वपूर्ण सबसे पहली जो रही है वो क्या है आपका छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की कैबिनेट मीटिंग हाल ही में आयोजित कराई गई है, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। अब ये कौन-कौन से महत्वपूर्ण निर्णय हैं इनको देख लेते हैं। सबसे पहला इसमें ये किया गया है आपका Chhattisgarh government work allocation rule was amended. Youth of Chhattisgarh domicile will be given relaxation of five years in appointment for armed forces like assistant platoon commander, head constable nursing, male nurses, female nurses, lab technicians, pharmacists, dressers etcetera. यानी कि छत्तीसगढ़ शासन कार्य आवंटन नियम में क्या किए गए हैं, संशोधन किया गया है, जिसके माध्यम से छत्तीसगढ़ के जो मूल निवासी युवा होंगे उन्हें जो यहाँ की आर्म्ड फोर्सेस है उस आर्म्ड फोर्सेस में क्या किया जाएगा, पांच सालों का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। मतलब उन्हें पांच साल तक एक्स्ट्रा उनकी भर्तियां की जा सकेंगी। और ये कौन-कौन से पदों पर होंगी, वैसे तो बहुत सारे पद हैं, लेकिन जो मुख्य पद हैं वो है आपका सहायक प्लाटून कमांडर नर्सिंग, फिर है आपका प्रधान आरक्षक नर्सिंग, फिर है आपका पुरुष नर्स, महिला nurse, lab technicians, pharmacist, dressers इत्यादि। और ये सभी सशस्त्र बलों में इनका क्या होगा, आपका पांच वर्षों का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। फाइव इयर्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। किनको मिलेंगे, जो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं, छत्तीसगढ़ के मूल निवासी युवा हैं जो बेरोजगार हैं, अपने रोजगार के लिए व्यवस्था करने में लगे हुए हैं, उन्हें पांच साल तक की क्या दी जाएगी छूट। ये पहला निर्णय था। दूसरा निर्णय क्या लिया गया है हमारे छत्तीसगढ़ की कैबिनेट मीटिंग में, to completely implement the new education policy 2020. Children up to fifth class will be given education in local dialect. Local dialect में इन्हें क्या दिया जाएगा, नई शिक्षा नीति 2020 को पूर्ण रूप से लागू करने के लिए पांचवी कक्षा तक के बच्चों को, कहां तक के बच्चों को, पांचवी कक्षा तक के बच्चों को स्थानीय बोली में, स्थानीय भाषा में क्या दिया जाएगा, शिक्षा देने का प्रावधान कर दिया गया है, है ना। इसके बाद में जो अगला हमारा निर्णय लिया है गया है वो कौन सा है, forest departments along with revenue departments will make arrangement for transfer of individual forest rights. Individual forest rights certificates to successors who are established in the land after death of original holder. मतलब जो हमारा छत्तीसगढ़ में वन अधिकार पत्रों को बांटा जाता है, है ना, ताकि जो हमारे वन में निवास करने वाले मूल निवासी हैं वनों के, उनको वहां की जंगलों की जमीनों से फायदा हो सके आर्थिक रूप से एवं सामाजिक रूप से। तो उसमें दो प्रकार से वन अधिकार पट्टों को बांटा जाता है। एक आपका इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट्स होते हैं, यानी कि आपका क्या होता है, आ, व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र होते हैं और वैसे ही दूसरा होता है Community फॉरेस्ट राइट्स, है ना। तो ये जो आपका इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट्स है इसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया है। जिस भी व्यक्ति के पास में इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट्स होगा, है ना, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है और उसने अपना सक्सेसर यानी कि अपना क्या बता दिया जाता है, अपना क्या घोषित कर देता है वो उत्तराधिकारी, अगर वो कोई किसी को अपना घोषित कर देता है तो ये जो आपका इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट या फिर वन अधिकार पत्र होगा ये उसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और इसके लिए प्रावधान कौन-कौन करेंगे, आपका रेवेन्यू डिपार्टमेंट और साथ में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, इन दोनों मिल करके इसको सुगमतापूर्ण ये जो आपका व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र होगा इसे आपके उत्तराधिकारी को हस्तांतरित करने की व्यवस्था करने का एक क्या लिया गया है, निर्णय लिया गया है, है ना। इसके बाद में एक और है आपके पास में निर्णय जो लिया गया है, ये है आपका अंडर मुख्यमंत्री Awas Yojana the registration date to provide housing to homeless, economically weaker and lower families, lower class families in Naya Raipur is also extended. मतलब मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत नया रायपुर में आवासहीन, आर्थिक रूप से कमजोर और निम्न वर्ग के परिवारों को आवास उपलब्ध कराने के लिए पंजीयन की तिथि को भी बढ़ा दिया गया है, है ना। पहले ये तिथि कब तक थी, ये थी आपका 30 जुलाई 2024 तक, लेकिन अब इसे बढ़ा करके क्या कर दिया गया है, इसे 30 अगस्त 2024 तक कर दिया गया है, है ना। और इन सभी के साथ में ये वे सभी महत्वपूर्ण आपके निर्णय थे जिसने, जिसे किसने लिया है, आपके सरकार की कैबिनेट में हाल ही में कैबिनेट मीटिंग के द्वारा। सबसे जो महत्वपूर्ण चीज है वो हमारे छत्तीसगढ़ में एक नया विभाग का गठन किया गया है और इस विभाग को हम बोल रहे हैं क्या, सुशासन एवं अभिसरण विभाग। बहुत ही ज्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट। तो हमारे छत्तीसगढ़ में एक नया विभाग गठन किया गया है जिसका नाम है department of good governance and convergence. क्या काम के लिए किया गया है, a separate good governance and convergence department for effective implementation. एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, effective implementation of state government welfare policies, state government welfare policies, good governance, and addressing public issue was established. मतलब implementation of state government welfare policies, good governance और addressing the public issues was established. राज्य सरकार की कल्याणकार नीतियों के प्रभावी क्रियान्वयन, तो एक एक पॉइंट है ये, है ना। पहला क्या है, राज्य सरकार की कल्याणकारी नीतियों के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए। दूसरा सुशासन, राज्य में सुशासन स्थापित करने के लिए और साथ साथ जन समस्याओं के निराकरण के लिए एक अलग से ही क्या बना दिया गया है, सीधा सीधा विभाग बना दिया गया है। और इस विभाग का नाम क्या है आपका, department of good governance and convergence या फिर सुशासन एवं अभिसरण का विभाग इसे नाम दिया गया है, है ना। Subject matters of e review, e review, e public service guarantee, digital secretariat, which are currently part of general administration department, are transferred to government uh, good governance and convergence department. यानी कि ई समीक्षा, ई लोक सेवा गारंटी, ई समीक्षा, ई लोक सेवा गारंटी, डिजिटल सचिवालय, ये सभी जो विषय हैं जो आज के डेट में आपका सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत आते हैं, उनको क्या कर दिया गया है, हस्तांतरित कर दिया गया है। किसको, department of good governance and convergence को। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या, department of good governance and convergence, ठीक है। आइए दूसरा जो हमारा महत्वपूर्ण इस हफ्ते हमारे लिए न्यूज में रहा है वो है आपका स्टेट कैपिटल रीजन बनाने का एक हमारा बहुत समय से, बहुत समय से तो नहीं, जब से विष्णुदेव जी की सरकार हमारे छत्तीसगढ़ में आई है तब से हमारे देश का जो नेशनल कैपिटल टेरिटरी या फिर national capital region of Delhi है, यानी कि उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान के कुछ एरियाज को मिला करके हमने एक क्या किया है, एक देश की राजधानी की रीजन के रूप में डेवलप किया है। कुछ उसी उसी तर्ज पर हमारे छत्तीसगढ़ में भी स्टेट कैपिटल रीजन यानी कि एस सी आर, इसका गठन करने का क्या किया गया है, एक विजन रखा हुआ था, जिस विजन पर काम करते हुए नवा रायपुर अटल नगर डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी कि नवा रायपुर अटल नगर विकास प्राधिकरण को एक जिम्मेदारी दी गई है। Has been provided with the task for formulating the detailed project report DPR, detailed project report D DPR बनाने के लिए दिया गया है, for which will work for development of state capital region of Chhattisgarh, यानी कि detailed project report for establishment of authority, Which will work for development of state capital region of Chhattisgarh. यानी कि जो नवा रायपुर अटल नगर विकास प्राधिकरण है उसे टास्क दिया गया है कि वो क्या बनाए, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाए, या फिर ये क्या बनाए आपके लिए, आ, विस्तृत परियोजना रिपोर्ट, विस्तृत परियोजना रिपोर्ट यहां पर तैयार करे। किसके लिए? एक ऐसे प्राधिकरण के गठन के लिए जो राज्य में राज्य आपका स्टेट कैपिटल रीजन या फिर राज्य राजधानी क्षेत्र के विकास के लिए काम करे, है ना, इसके लिए। इसके बाद में ये जो आपका पूरा क्षेत्र होने वाला है, जो आपका स्टेट कैपिटल रीजन है एससीआर, ये मुख्यतः आपका रायपुर, नवा रायपुर, दुर्ग और भिलाई, इन चार क्षेत्रों के चुनिंदा एरियाज को मिला करके ये बनाया जाएगा। क्या? रायपुर, नवा रायपुर, दुर्ग और भिलाई, ये चारों क्षेत्रों को मिला करके बनाया जाएगा आपका क्या, स्टेट कैपिटल रीजन, जिसके गठन के लिए एक प्राधिकरण की नियुक्ति करनी है, जिस प्राधिकरण के गठन के लिए उसका जो विस्तृत आपका रिपोर्ट है, क्या रिपोर्ट, विस्तृत परियोजना रिपोर्ट या फिर डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट, इसको बनाने की जिम्मेदारी दे दी गई है किसको, आपका नवा रायपुर अटल नगर का जो विकास आपका अभिकरण है या फिर प्राधिकरण है उसे, ठीक है। State capital department of housing and environment protection has been made the nodal department, यानी कि जो आपके राज्य में आवास एवं पर्यावरण संरक्षण विभाग है उसे इसका नोडल विभाग बना दिया गया है, किसका, स्टेट कैपिटल रीजन के लिए। इसके बाद में हमारे पास जो दूसरा महत्वपूर्ण है ये है आपका छत्तीसगढ़ में दो नए मेडिकल कॉलेजेस की स्थापना के लिए इंडियन मेडिकल कमीशन ने क्या दे दिया है, अपना परमिशन दे दिया है। तो National Medical Commission has approved two new medical colleges in Chhattisgarh with capacity of 150 seats in Nava Raipur and 50 seats in Durg, यानी कि 150 सीट्स वाली नवा रायपुर, नवा रायपुर मेडिकल कॉलेज और 50 सीट्स वाली दुर्ग मेडिकल कॉलेज, इन दोनों के गठन के लिए हम लोगों को क्या मिल गया है, परमिशन मिल गया है। जिसके बाद में हमारे छत्तीसगढ़ में कुल मिलाकर के जो टोटल सीट्स हो जाएंगी एमबीबीएस की वो हो जाएंगी 2110 सीट्स, जो कि पहले कितनी थी 1910 सीट्स, यानी कि अभी कितना 150 सीट नवा रायपुर का और 50 सीट दुर्ग मेडिकल का मिलाकर के टोटल कितने का वृद्धि किया गया है हमारे राज्य में, ये है आपका 200 सीट्स का।
200 सीट्स का यहाँ पर क्या किया गया है, वृद्धि की गई है। पहले कितनी हुआ करती थी, 1910 मेडिकल सीट्स हुआ करती थी एमबीबीएस की, अब हो जाएंगी कितनी, 2110 सीट्स हो जाएंगी एमबीबीएस की। साथ ही ये जो कुल है इसमें से आपका 1460 जो मेडिकल सीट्स हैं एमबीबीएस की वो गवर्नमेंट कॉलेजेस की हैं और 650 सीट्स जो हैं ये प्राइवेटली ओन्ड मेडिकल कॉलेजेस की हैं, है ना। Both colleges are privately owned, मतलब ये जो आपका नवा रायपुर का मेडिकल कॉलेज और जो दुर्ग का आपका मेडिकल कॉलेज होने वाला है, ये दोनों ही प्राइवेट कॉलेजेस होने वाले हैं, गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेजेस आपको नहीं देखने मिलेंगे। इसलिए अब जो हमारे छत्तीसगढ़ में मेडिकल कॉलेजेस की कुल संख्या है उसमें बढ़ोतरी हो गई है और ये कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे आपके पास में 15 टोटल क्या हो जाएंगे आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस हो जाएंगी और माफ कीजिएगा कुल मिलाकर के टोटल मेडिकल कॉलेजेस हो जाएंगी 15, जिसमें से जो शासकीय है या फिर गवर्नमेंट की है वो हो जाएंगी कितनी, 5 और आ, माफ कीजिएगा जो आपकी गवर्नमेंट है कॉलेजेस मेडिकल कॉलेजेस उनकी संख्या है 10 और प्राइवेट जो है वो पहले 3 हुआ करती थी, अब हो जाएंगी कितनी, 5 यहाँ पर मेडिकल कॉलेजेस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कौन से, प्राइवेटली ओन्ड। तो टोटल हमारे पास में कितनी एमबीबीएस की सीट्स हो जा रही हैं, टोटल सीट्स हैं हमारे पास में 2110, जो कि अभी 200 वृद्धि के बाद में है। और ये 200 कैसे, 150 नवा रायपुर मेडिकल कॉलेज जो नया बनने वाला है वहां पर कितनी सीट्स बढ़ रही हैं, वहां पर आपकी 150 सीट्स बढ़ रही हैं। और वहीं जो दुर्ग का मेडिकल कॉलेज है वहां कितनी सीट्स बढ़ रही हैं, 50 सीट्स, यानी कि टोटल कुल मिलाकर के 200 सीटों की वृद्धि हो रही है। पहले कितनी थी 1910, अब कितनी हो गई है 2110 हो जाएंगे। टोटल हमारे पास में जो सीट्स हैं 2110, उसमें से 1460 जो सीट्स हैं वो गवर्नमेंट कॉलेजेस की एमबीबीएस सीट्स हैं, जबकि जो 650 सीट्स हैं ये कौन सी सीट्स हैं, ये आपके प्राइवेट कॉलेजेस की सीट्स हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की सीट्स हैं। Total number of medical college हमारे छत्तीसगढ़ में कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, जिसमें से 10 क्या है सरकारी मेडिकल कॉलेजेस हैं और वहीं 5 जो हैं ये क्या हो जाएंगे आपकी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये कुल मिलाकर के वर्तमान में हमारा छत्तीसगढ़ में मेडिकल और मेडिकल की सीट से संबंधित आपका इंफॉर्मेशन है। महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए क्या है, दो हमारे लिए नए मेडिकल कॉलेजेस खोले जा रहे हैं छत्तीसगढ़ में, दोनों ही आपके क्या होंगे, निजी क्षेत्र के, यानी कि प्राइवेटली ओन्ड मेडिकल कॉलेजेस होंगे। एक है आपका नवा रायपुर मेडिकल कॉलेज जिसमें कैपेसिटी कितनी होगी, 150 सीट्स की। दूसरा होगा हमारे पास में दुर्ग मेडिकल कॉलेज जिसका कैपेसिटी कितना होगा, 50 सीट्स का होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वही है, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने छत्तीसगढ़ में दो नए मेडिकल कॉलेजेस की मंजूरी दे दी है, जो नवा रायपुर में डेढ़ सौ सीट्स की हैं, दुर्ग में पचास सीट्स की हैं। बाकी सारा डिटेल वही है जो हमने पिछली स्लाइड में पढ़ा है। इसके बाद में हमारे पास में आ जाता है Goncha festival of Bastar, very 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 important. आप लोगों का जो आर्ट एंड कल्चर का, art and culture of Chhattisgarh का जो ये पोर्शन है उसके लिए ये बेहद इंपॉर्टेंट है। हाल ही में छत्ती-, पूरे देश में हमारे क्या हुआ है, जगन्नाथ यात्रा ऑर्गेनाइज कराई गई थी और उसी तर्ज पर हमारे बस्तर में भी जगन्नाथ यात्रा के साथ साथ गोंचा फेस्टिवल हमने क्या किया है, ऑर्गेनाइज किया है। तो थोड़ा सा हम इसके बारे में इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। The Goncha festival also known as the chariot festival, chariot festival यानी कि रथ यात्रा के नाम से इसको जाना जाता है, is a tribal festival celebrated in Bastar. It is a tribal festival which is celebrated in Bastar, Chhattisgarh, that showcases the, uh, rich cultural heri-, heritage of the region. ठीक है, the festival is celebrated over nine days, very important, बहुत कम जगह आपको ये इंफॉर्मेशन देखने मिलेगी। ये जो आपका गोंचा फ-, पर्व है बस्तर का, ये नौ दिनों तक कंटिन्यूअसली मनाया जाता है। ये इंफॉर्मेशन आप लोगों को बहुत कम जगह मिलेगी, जिसमें छोटा और बड़ा गोंचा मनाया जाता है, यानी कि श्री गोंचा और बहुदा गोंचा, एक एक लाइन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। नौ दिनों तक मनाई जाती है, इसमें छोटा और बड़ा गोंचा होता है। एक होता है छोटे गोंचे को क्या बोलते हैं, श्री गोंचा कहा जाता है, बड़े गोंचे को, अ, बहुदा गोंचा बोला जाता है। It features a unique tradition called Tupki, very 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 important, very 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 important. Direct question आप लोगों से पूछा जाता है, तुपकी इनमें से किस फेस्टिवल में हम क्या करते हैं, अ, यूज करते हैं या फिर प्ले करते हैं तुपकी से। So it features a unique tradition called Tupki, which is a mock fight where people hit each other with guns made up of bamboo sticks. Guns made up of what? Bamboo sticks. The festival is also marked by a chariot procession where idols of Lord, uh, Goddess Danteshwari along with 22 idols of Lord Jagannath, Lord Balbhadra and Lord Subhadra, uh, माफ कीजिएगा, Goddess Subhadra are taken in three four-wheeled chariots. मतलब यहाँ पर तीन आप लोगों को क्या देखने मिलेंगे, चैरियट्स देखने मिलेंगे। ये चैरियट समझ लीजिएगा भैया इसको, हमारा चैरियट ऐसे ही बनता है, है ना। हालांकि वहां जब आप कर, आप जा करके देखेंगे तो मंत्र मुग्ध हो जाएंगे, वो इतना जबरदस्त वहां पर रथ बनाई जाती है। तो तीन रथ होते हैं जिसके क्या होता है आपका, चार पैर होते हैं, एक दो तीन चार एक, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, हाँ चार पहियों वाला तीन रथ बनाया जाता है, जिसमें लॉर्ड जगन्नाथ की बाईस मूर्तियों के साथ साथ दंतेश्वरी मैया को भी पूरे शहर भ्रमण कराया जाता है। कितने दिनों तक ये चलता है फेस्टिवल? नौ दिनों तक चलता है। कौन कौन से मुख्य गोंचे इसमें होते हैं? छोटा गोंचा और बड़ा गोंचा। छोटा गोंचा को क्या कहा जाता है? श्री गोंचा। और बड़े गोंचा को क्या कहा जाता है? बहुदा गोंचा कहा जाता है। ठीक है, वही आपका क्या है, पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन है, बस हिंदी में है। तो देवी दंतेश्वरी के साथ में भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और देवी सुभद्रा की बाईस मूर्तियों को तीन चार पहिए वाले रथों में क्या किया जाता है, ले जाया जाता है या फिर नगर भ्रमण कराया जाता है। The Goncha festival is The Goncha festival is believed to have been started by the rulers of Chalukya dynasty Maharaja Purushottam Dev. Maharaja Purushottam Dev के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, जो कि लगभग आज के डेट में 600 साढ़े छह सौ वर्षों का क्या हो गया है, इसका इतिहास है आपका रथ यात्रा का छत्तीसगढ़ के, जिसे हम क्या कहते हैं, गोंचा पर्व के नाम से भी जाना जाता है। और यह कब मनाया जाता है? यह Hindu month of Ashadh, from Ashadh Shukla Dwitiya to Ashadh Shukla Dashami, यानी कि आषाढ़ शुक्ल द्वितीय से लेकर के आषाढ़ शुक्ल दशमी तक इसे क्या किया जाता है, मनाया जाता है। कितने दिनों तक? नौ दिनों तक। ठीक है, किसके शुरुआत की थी इसकी? पुरुषोत्तम देव, जो आपके चालुक्य राजा थे। और चालुक्य राजा, चालकी वंश राजा किन्हें कहा जाता है? छत्तीसगढ़ के काकतीय राजाओं को, जो मूलतः आपके वारंगल क्षेत्र से हमारे छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में आए थे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Chhattisgarh first electronic vehicle lab, <clears throat> यानी कि छत्तीसगढ़ का पहला इलेक्ट्रॉनिक वाहन प्रयोगशाला स्थापित कर दिया गया है। कहां स्थापित किया गया है? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि national institute of technology Raipur में इसकी स्थापना की गई है। ये क्या है? इलेक्ट्रॉनिक वाहन के पुर्जों और बैटरियों के लिए एक विश्व स्तरीय डिजाइनिंग, परीक्षण और विकास इकाई, जिसका उपयोग सीधे उत्पादन बाजार द्वारा वाहनों के उपकरण के रूप में किया जा सकेगा। यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के संबंधित आपके जो पार्ट्स हैं, बैटरीज हैं, साथ साथ और क्या है अन्य आपका डिजाइनिंग और परीक्षण, यानी कि डिजाइनिंग, एग्जामिनेशन डेवलपमेंट इकाई के रूप में इसको स्थापित किया गया है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप परीक्षण कर सकेंगे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से संबंधित जितने भी आपके क्या होंगे प्रोसेसेस होंगे, उन सभी को हम यहाँ पर कर सकते हैं। वर्ल्ड क्लास टेस्टिंग फैसिलिटी यहाँ पर हम लोगों को टेस्टिंग और आपका डिजाइनिंग फैसिलिटी के रूप में यहाँ पर हमको एनआईटी में देखने को मिल रहा है। और ये अपने आप का अपने आप में एक विशिष्ट प्रकार का पहला लैब हमारे छत्तीसगढ़ में क्या किया गया है, निर्माण कराया गया है। इससे विद्युत वाहनों के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को बढ़ावा मिलेगा, है ना। It will give boost to research and development in the field of electronic vehicles. Local mechanics will be provided with free of cost training for electronic vehicle servicing. यानी कि स्किल डेवलपमेंट भी हो रहा है। जो लोकल मैकेनिक्स हैं, जो अभी तक क्या है, मोटर, डीजल मोटर और पेट्रोल मोटर को वाली गाड़ियों को क्या करते हैं बनाने और उनकी सर्विसिंग से उनकी जीविकोपार्जन होता है, यानी कि उनका जीवन यापन होता है। उनका एक स्किल डेवलपमेंट भी होगा एनआईटी में, क्योंकि उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट ये सिखाया जाएगा कि जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स होंगी उनकी मार्केट में किस तरीके से सर्विसिंग कराई जा सकती है, है ना। तो काफी अच्छा पहल है हमारे रायपुर के एनआईटी में। आगे चलते हैं, कोई हमारे पास में व्यक्ति है क्या जो महत्वपूर्ण है? बिल्कुल, केदार कश्यप, जो वर्तमान में हमारे वन एवं जलवायु परिवर्तन, जल संसाधन और सहकारिता तथा कौशल विकास के मंत्री हैं, सहकारिता तथा कौशल विकास के मंत्री हैं। इन्हें अतिरिक्त प्रभार या फिर अतिरिक्त प्रभार ना कहते हुए इन्हें और ज्यादा क्या दे दिया गया है, इनके दायित्वों में बढ़ोतरी कर दी गई है और इन्हें संसदीय कार्य विभाग भी दे दिया गया है, जो अभी तक किनके पास में था, बृजमोहन अग्रवाल जी के पास में, जिन्होंने हमारे मंत्री पद से हमारे छत्तीसगढ़ के इस्तीफा देते हुए विधानसभा से भी इस्तीफा दे दिया है। और अब वो क्या हो गए हैं, छत्तीसगढ़ से एक संसद हो गए हैं, यानी कि सांसद हो गए हैं, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गए हैं रायपुर से, है ना। और जैसे ही उन्होंने ये पद अपना छोड़ा, उनके पास में कौन-कौन से थे, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट था, संसदीय कार्य विभाग यानी कि पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मिनिस्ट्री था, डिपार्टमेंट था। तो ये जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मिनिस्ट्री है इसे उठा करके दे दिया गया है किसे, केदार कश्यप को। अब केदार कश्यप के आगे पोर्टफोलियोज में क्या क्या आएगा, minister of forest change climate, forest climate change, water resources, cooperative skill development and the minister of what, parliamentary affairs department. ठीक है, चलिए अगला देखते हैं प्लेसेस इन न्यूज। तो सबसे पहला है हमारे पास में तांदुला बांध। ये कहाँ पर है? ये आपके छत्तीसगढ़ के बालोद जिले में स्थित एक क्या है, बांध है। और पहली बार उन्नीस सौ बासठ के बाद से, 1962 के बाद से पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो भिलाई स्टील प्लांट है उसे जो इंडस्ट्रियल वाटर होता है, इंडस्ट्रियल वाटर जिसकी आपूर्ति कहां से की जाती थी हमेशा से, गंगरेल पंडित रविशंकर सागर से। अगर गंगरेल में पानी उतना नहीं होता था तो कहां से किया जाता था, खरखरा जलाशय से किया जाता था। आज तक यही ट्रेडिशन बना हुआ था, लेकिन पहली बार ऐसा हो गया है कि आपका रविशंकर सागर यानी कि गंगरेल डैम में भी पानी नहीं है और खरखरा में भी पानी नहीं है। तो फाइनली तांदुला जो डैम है आपका बालोद में, उसमें से इंडस्ट्रियल वाटर दिया गया है किसको, भिलाई स्टील प्लांट को। तो आपके लिए आगामी दो तीन महीनों तक कम से कम ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि तांदुला डैम आखिर कौन से राज्य में है और वर्तमान का जो मॉनसून का आपका क्या रहा है, सीजन रहा है, इसमें मॉनसून की कमी के कारण या फिर वर्षा की कमी के कारण गंगरेल बांध और खरखरा बांध दोनों ही भर नहीं पाए हैं, जिसके कारण भिलाई स्टील प्लांट को इंडस्ट्रियल वाटर कहां से सप्लाई किया गया है, तांदुला डैम से किया गया है। Very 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 important. दूसरा जो हमारे पास में महत्वपूर्ण स्थल है वो है आपका Champaran, located on the banks of Mahanadi river, located on the banks of Mahanadi river in Raipur district of Chhattisgarh. The village has immense social importance as it is the birthplace of Jagat Guru Srimad Vallabhacharya ji. यानी कि जो हमारे जगत गुरु श्रीमद वल्लभाचार्य जी हैं उनकी जन्मस्थली है क्या, चंपारण्य, महानदी के तट पर स्थित है, रायपुर जिले में है। इसे पहले चंपा झार के नाम से भी जाना जाता था। बेहद इंपॉर्टेंट, बेहद ही इंपॉर्टेंट है। चंपा झार के नाम से इसे जाना जाता था due to presence of forest of flowers of Champa. मतलब जिस प्रकार से सुंदरबन को जो आपके मैनग्रोव्स हैं, पूरी दुनिया के सबसे बड़े मैनग्रोव्स हैं आपके वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में फैले हुए सुंदरबन, तो उनका नाम सुंदरबन यानी कि वहां पर एक पेड़ पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं क्या, सुंदरी, और उस सुंदरी पेड़ के ही नाम से इस पूरे जंगल को क्या बोला जाता है, सुंदरबन कहा जाता है। उसी प्रकार ये जो आपका चंपारण्य के आसपास का पूरा क्षेत्र है वहां पर चंपा नामक पुष्प के पूरे जंगल पाए जाते हैं, है ना। और उस चंपा के फूल के नाम से ही इसे क्या कहा जाता था, चंपा झार, और वर्तमान में चंपारण्य के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर अभी क्या किया गया था, आ, वर्ल्ड लेवल का प्लांटेशन ड्राइव आयोजित कराया गया था। कहां पर? आपका चंपारण्य में, इसलिए ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। There are two Shaiva temples, यहां पर दो क्या है, शिव मंदिर हैं। क्या क्या नाम है? डेडिकेटेड टू वल्लभाचार्य जी। वल्लभाचार्य जी को समर्पित दो शिव मंदिर यहाँ पर आप लोगों को देखने मिलते हैं, जिनका नाम क्या है? प्राकट्य बैठक जी, और दूसरा क्या है? बैठक मूल प्राकट्य। ये दोनों क्या है आपके शिव मंदिर हैं जो आपको चंपारण्य में देखने मिलते हैं। हर साल यहाँ पर हिंदू मंथ माघ में, जो कि जनवरी फरवरी में होता है, उसमें यहाँ पर आप लोगों को एक क्या देखने मिलता है, मेला देखने को मिलता है, जो कि राज्य स्तरीय एक बहुत ही क्या है, बेहतरीन मेला यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है माघ में। ठीक है, वही है आपका चंपारण्य के बारे में इंफॉर्मेशन, हिंदी में भी है, देख लीजिएगा। प्राकट्य बैठक जी और बैठक मूल प्राकट्य, ये दो क्या है, शिव मंदिर हैं। इसके बाद में हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है वो है आपका वर्ल्ड पॉपुलेशन डे किस दिन मनाया जाता है? इलेवेंथ ऑफ जुलाई को हर वर्ष मनाया जाता है। क्या वर्ल्ड पॉपुलेशन डे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे हमारे लिए है स्पोर्ट्स में क्या हमारे छत्तीसगढ़ ने कोई अच्छा परफॉर्मेंस किया है, देखते हैं। बिल्कुल, तो एक राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग प्रतिस्पर्धा आयोजित की गई थी, यानी कि नेशनल पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप आयोजित कराया गया था। कहां पर? उज्जैन में कराया गया था। कब कराया गया था? 5 से लेकर के 8 जुलाई 2024 तक कराया गया था। और यहां पर छत्तीसगढ़ के 4 पावर लिफ्टर्स, जिनका नाम है क्या, राहुल सारथी, मोनू गोस्वामी, मोहम्मद आदिल, महेश कुमार आजाद, इन सभी ने अपने लिए क्या हासिल कर लिया है, विश्व पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप के लिए ये क्या हो गए हैं, सेलेक्ट कर लिए गए हैं। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ के लिए एक बहुत ही गौरव की बात है कि हमारे छत्तीसगढ़ के 4 पावर लिफ्टर्स राहुल सारथी, मोनू गोस्वामी, मोहम्मद आदिल, महेश कुमार, इन सभी को क्या कर लिया गया है, वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप के लिए क्या कर लिया गया है, सेलेक्ट कर लिया गया है। और ये कैसे सेलेक्ट किया गया है, नेशनल पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप जो उज्जैन में ऑर्गेनाइज कराई गई थी वहां से। आगे चलते हैं, कुछ हमारे पास में विविध तथ्य हैं, जैसे कि सबसे पहला है rally for trees organized by the Department of Forest of Chhattisgarh through members of National Cadet Corps, Raipur as a community awareness campaign. It was a bike rally from Raipur to Sirpur planting 50 trees in the way. मतलब ये छत्तीसगढ़ का जो वन विभाग है उसके माध्यम से या उसके द्वारा कंडक्ट ऑर्गेनाइज कराया गया था और एनसीसी के जो हमारे कैडेट्स हैं उनकी एक बाइक रैली निकाली गई थी। कहां से कहां तक, रायपुर से लेकर के सिरपुर तक।
और उन्होंने इन्हें रायपुर से लेकर के सिरपुर तक में ये 50 पौधों का क्या किया है, इन्होंने वृक्षारोपण किया है, है ना। तो आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रैली फॉर ट्रीज किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया था? Forest department with the help of national cadet corps, ये आप लोगों का जवाब है। कहां से कहां तक जा रहे थे? रायपुर से सिरपुर की ओर, रायपुर से सिरपुर तक ये बाइक रैली ऑर्गेनाइज कराई गई है और रास्ते में 50 पेड़ों का क्या किया गया है, वृक्षारोपण किया गया है, ठीक है। और फाइनली हमारे छत्तीसगढ़ के एक स्टेशन को क्या बना दिया गया है, स्मार्ट रेलवे स्टेशन के रूप में इनॉग्रेट कर दिया गया है, जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ का पहला स्मार्ट रेलवे स्टेशन। और ये है आपका सीबीडी नवा रायपुर। तो नवा रायपुर का जो सीबीडी रेलवे स्टेशन है, central business district railway station of Nawa Raipur, है ना, उसे क्या कर दिया गया है, छत्तीसगढ़ का पहला स्मार्ट रेलवे स्टेशन घोषित कर दिया गया है। और किसकी तर्ज पर इसे घोषित किया गया है, ये जो आपके मेट्रो स्टेशंस होते हैं दिल्ली मुंबई वाले जो मेट्रोज हैं उनकी तर्ज पर पहला स्मार्ट स्टेशन हमारे छत्तीसगढ़ का बनाया गया है, किसे, सीबीडी नवा रायपुर। आप लोगों के लिए डायरेक्ट क्वेश्चन है। यहां पर हमारे लिए खत्म होता है जुलाई के दूसरे हफ्ते में होने वाली वे सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे लिए राजकीय स्तर पर महत्वपूर्ण रही हैं। कल हम कोशिश करेंगे इनके ऊपर में क्या सॉल्व करने का, बहुविकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करने का। तब तक आप हमारे चैनल में बने रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।